Hi guys, welcome to Oliveboard SSC and railways channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग बेहतरीन होंगे। और अ, मैं सौरभ आप सभी लोगों का साइंस फैकल्टी और सभी मेरे भाइयों का बहुत ही तहे दिल से आज की आपकी इस क्लास में स्वागत करता हूं और अ, उम्मीद करता हूं सभी लोग बढ़िया होंगे। और हम अभी यहाँ पे साइंस का एक अपना सीरीज़ स्टार्ट करे थे लास्ट वीक, जिसमें हम साइंस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपन एमसीक्यूज कर रहे थे, ठीक है। जो भी आपका लेवल फोर और लेवल सिक्स में साइंस से सवाल आए थे, उन्हीं प्रश्नों पर आधारित हमने कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की अपनी एक सीरीज स्टार्ट करी थी, जो आगे आने वाले लेवल टू, थ्री और फाइव वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो ये आपका सी बी टी टू स्पेशल एक तरह से क्लास है, जिन बच्चों का आगे अगले आ, कुछ दिनों में दस से बारह दिनों में पेपर है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। एज अ रिवीजन इस क्लास को जरूर देखिए और क्या सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ उन सारी चीज़ों पे भी गौर जरूर करें, ठीक है। तो चलो यार आ जाओ, मंडे है, थोड़ा बहुत जोश दिखाओ, है ना, और फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, एक बार लाइव चैट में आ जाएंगे सभी लोग, है ना, और फिर इसके बाद स्टार्ट करते हैं। चलिए थोड़ा सा बेसिक बेसिक बातें कर लेते हैं, इंट्रोडक्टरी बातें, फिर क्लास को स्टार्ट करेंगे और सारे क्वेश्चंस अपन देखेंगे। Oliveboard ने अपना फिट बैच लॉन्च किया है, ठीक है। ये एस बी आई पी ओ और आई बी पी एस और आर बी पी ओ का बैच है और जिसको आप प्रिपेयर कर सकते हैं। प्री और मेंस की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी, सारी क्लासेस आपकी S B I P O mains तक चलेंगी, आई बी पी एस के मेंस तक की सारी लाइव क्लासेस चलेंगी। यहाँ पे सारे आपके सामने डिटेल्स हैं, क्या सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और सौरभ कोड पे इस फिट बैच में आपको फाइव परसेंट और एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप सौरभ कोड यूज़ करके यहाँ पे फाइव परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हैं, ठीक है। और एक और चीज़ है, अगर आप में से कोई एसएससी वाला स्टूडेंट ऐसा है जो कि अब कोई बैच लेना चाहता है या मॉक टेस्ट वगैरह लेना चाहता है, तो आपके लिए नए प्लान्स आए हैं, ठीक है। Brand new pricing plans Oliveboard ने अपने लॉन्च करे हैं, ठीक है, जहां पे आपको काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस में चीज़ें मिलेंगी। यहाँ पे आपको थर्टी परसेंट ऑफ दिख रहा है, लेकिन अगर आप कोड यूज़ करोगे सौरभ तो ये आपका बढ़ करके थर्टी फाइव परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो सौरभ कोड से फाइव परसेंट का और एक्स्ट्रा ऑफ है, ठीक है, सारे सुपर एलीट प्लान्स में और सारे एलीट प्लान्स में। एलीट प्लान्स मॉक्स का होता है और super elite plans courses plus mocks का होता है, ठीक है। और अगर आप में से कोई ऐसा है जो बैंक की तरफ भी जा रहा है और बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहा है, जैसे बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम, ठीक है, अभी अगर आप ऑल बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, E S I C, L I C, I B P S, S B I, तो यहाँ पे आपके लिए बैंकिंग सुपर एलीट एक ऐसा सब्सक्रिप्शन रहता है जहाँ पे सारे कोर्स का एक्सेस मिल जाता है, सारे मॉक टेस्ट का एक्सेस मिल जाता है, ठीक है, सारे कोर्सेज प्लस सारे मॉक्स, जो भी आप S B I, I B P S, L I C, E S I C की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। और कोड सौरभ पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा बैंकिंग सुपर एलीट में, तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और बस स्टार्ट करते हैं सेशन। ये science by Saurabh sir Telegram group याद रखना पीडीएफ्स के लिए। और चलो पहला सवाल तुम्हारे सामने स्क्रीन पे आ चुका है और अब यहाँ से तभी अपन रुकेंगे जब सारे सवाल हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो एक बार मैं सेशन को शेयर कर देता हूँ, आप लोग भी थोड़ा सा कर दो शेयर और फिर इसके बाद शुरुआत करते हैं सेशन की, है ना। चलो पहला सवाल तुम्हारे स्क्रीन के सामने ये रहा। पहला सवाल आप सभी के स्क्रीन के सामने आ चुका है। अब आंसर आते रहना चाहिए। मैंने एक बार वीडियो को शेयर कर दिया है, सभी तक बात पहुंच जाएगी और सभी लोग अब आते रहेंगे, ठीक है। गुड मॉर्निंग गाइस। पहला सवाल आप सभी के स्क्रीन पे, passion fruit and pomegranate are rich in which mineral. Passion फल है ना, पैशन ये नाम है इसका, अगर आप देखें तो ये कहलाता है पैशन फ्रूट, ठीक है, ये कहलाता है आपका पैशन फ्रूट। आपने देखा नहीं होगा, ना ही खाया होगा, मैंने भी देखा और नहीं खाया है, है ना, लेकिन इसका नाम है पैशन फ्रूट। और पोमोग्रेनेट यानी कि अनार, are rich in which mineral, यानी ये किस खनिज से भरपूर होते हैं, कौन सा खनिज इनमें पाया जाता है, फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम या कोई सा भी नहीं। चलिए बताइए फटाफट। बढ़िया, आंसर क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए इसका फास्फोरस, ठीक है। इसमें क्या पाया जाता है? फास्फोरस, जो कि हमारे बोन्स एंड टीथ के लिए जरूरी होता है। किसके लिए? हमारी हड्डियों और दांतों का स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए, उनकी मजबूती बनाए रखने के लिए फास्फोरस चाहिए होता है। और जो पैशन फ्रूट है या आपका अनार होता है, इसमें फास्फोरस भरपूर मात्रा में पाई जाती है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, फास्फोरस। क्लियर। अगला सवाल है, which of the following is the correct order. Important सवाल, which of the following is the correct order of the atomic radii of elements oxygen, fluorine and chlorine. यानी कि ऑक्सीजन, फ्लोरीन और क्लोरीन तत्वों के परमाणु त्रिज्या का सही क्रम क्या है, ठीक है। बढ़ते हुए क्रम में परमाणु त्रिज्या दी गई है, बढ़ते हुए क्रम में आपको बताना है कौन सा सही क्रम है ऑक्सीजन, फ्लोरीन और अगर क्लोरीन की बात किया जाए तो ऑक्सीजन, फ्लोरीन और क्लोरीन की, आ, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन होना चाहिए यार यहाँ पे, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन, माफ करिएगा यहाँ पे गलत लिखा है, ऑप्शन में गलत लिखा है, ऑप्शन में सही लिखा है आपका, यहाँ पे क्वेश्चन में गलत लिखा है, मैं इसको आ, सुधार देता हूं, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन होगा, ठीक है। आप आंसर करो नाइट्रोजन को मान करके, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। ये आपका ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन है, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन, फ्लोरीन, यहाँ पे भी याद कर लो नाइट्रोजन। अब करो आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे इनका परमाणु त्रिज्या बतानी है, ठीक है। चलो राम राम मेरे भाई, सभी लोग गुड मॉर्निंग यार, आते जाओ आते जाओ फटाफट। आंसर क्या होगा, आंसर क्या होगा, किसकी परमाणु त्रिज्या ज्यादा होगी, किसकी कम होगी, किसकी परमाणु त्रिज्या ज्यादा होगी, किसकी परमाणु त्रिज्या आपकी कम होगी, ये आपको बताना है। सबसे ज्यादा किसकी होगी, तो सबसे ज्यादा जो होगी वो होगी नाइट्रोजन की, उसके बाद होगी ऑक्सीजन की, उसके बाद होगी फ्लोरीन की। आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सबसे ज्यादा होगी नाइट्रोजन की परमाणु त्रिज्या, फिर ऑक्सीजन की, फिर फ्लोरीन की। अब ये ऐसा क्यों होगा, क्योंकि आपको याद रखना है कि जो आपकी पीरियोडिक टेबल है यानी आवर्त सारणी है, आवर्त सारणी में जब आप इस दिशा में जाते हैं, ठीक है, इस डायरेक्शन में अगर आप जाते हैं तो एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस यानी परमाणु त्रिज्या बढ़ा करती है। तो अगर आप देखो तो यहाँ पे है आपका फ्लोरीन, यहाँ पे है ऑक्सीजन और यहाँ पे है नाइट्रोजन, और आप इस दिशा में जा रहे यानी आपका मेरे भाई एटॉमिक रेडियस परमाणु त्रिज्या क्या होगी, ये भी बढ़ेगी। तो सबसे ज्यादा किसकी होगी, नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन की, फिर फ्लोरीन की, ठीक है। ऐसे ही अगर आप डाउन द ग्रुप जाते हो, अगर आप नीचे की तरफ जाते हो तो भी एटॉमिक रेडियस बढ़ा करती है। अगर इसी तरह आप डाउन द ग्रुप जाओगे तो भी परमाणु त्रिज्या बढ़ती है, यानी फ्लोरीन से ज्यादा क्लोरीन की होगी, क्लोरीन से ज्यादा ब्रोमीन की, ब्रोमीन से ज्यादा आयोडीन की, और इसी तरह परमाणु त्रिज्या नीचे बढ़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस दिशा में है ना एटीन्थ ग्रुप से फर्स्ट ग्रुप की तरफ जाओ तो एटॉमिक रेडियस बढ़ती है, और अगर ऊपर से नीचे आओ तो एटॉमिक रेडियस बढ़ती है। और भी सारी चीजें आपके सामने लिखी हैं, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी आपकी या आयोनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी है ना, कौन सी चीज किस दिशा में बढ़ती है, सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं। थोड़ा सा एक नजर मार लेना, इंपॉर्टेंट ये स्लाइड है, ठीक है। इस पे आपको कई सारी चीजें एक ही जगह पे दिख जाएंगी कि कौन सी चीज किस डायरेक्शन में बढ़ती है। क्लियर है? आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, ठीक है। चलो अगले, अगला सवाल, Tharparkar is the breed of which animal? Tharparkar is the Tharparkar किस जानवर की नस्ल है? बेसिकली आपका आया हुआ सवाल है, ठीक है, ये ग्रुप डी का आया हुआ सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला सवाल करेंगे सभी। कुंदन मेरे भाई गुड मॉर्निंग यार, आते जाओ है ना, थोड़ा बहुत फटाफट शेयर करो और आते जाओ सेशन में। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आज की क्लास में, सारी चीजें फोकस करके बताते जाओ आंसर। तो ये जो होती है थारपरकर, ये आपका काऊ यानी कि गाय है ना, काऊ जो होती है गाय, उसकी एक नस्ल होती है। ये है आपके सामने गाय है ना, ये थारपरकार गाय है, ठीक है। तो ये एक प्रकार की गाय की आपकी नस्ल होती है, ठीक है। ये आया हुआ सवाल है, हालांकि ऐसे सवाल नहीं याद रहते और इंसान कहीं पढ़ने को भी नहीं मिला करता। कुल मिला के अगर ये सवाल आ जाते हैं तो इसीलिए आते हैं कि भाई या तो आप छोड़ दो या तो तुक्का लगा दो, ठीक है। तो लेकिन फिर भी आया हुआ सवाल है तो हो सकता है आगे भी कभी पूछ लिया जाए, तो थोड़ा बहुत दिमाग में आपके रहा आएगा। ये अगले सवाल में चलते हैं। Why is blood colour is bright red, why is blood colour colour is why is blood colour is bright red that flows from the lungs to the heart. रक्त का रंग चमकीला लाल क्यों होता है जो फेफड़े से हृदय तक जाता है, ये आपको बताना है। थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला सवाल, बाकी आंसर आप डायरेक्ट कर दोगे। ऑप्शन पढ़ेंगे अपने सामने। Addition of pigment to blood in lungs, फेफड़ों में रक्त में वर्णक जोड़ने के कारण। Addition of carbon monoxide to blood, रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड का जुड़ने के कारण। डीऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड, रक्त का ऑक्सीकरण होना, आ, और ऑक्सीजनेशन, यहाँ पे हिंदी में गलत लिखा है, डीऑक्सीजनेशन मतलब रक्त का, मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीकरण नहीं होना है ना, ऑक्सीकरण नहीं होना, ठीक है। तो क्या होगा आंसर बताइए, फटाफट बताइए। आंसर जो होगा मेरे भाई वो होगा एडिशन ऑफ पिगमेंट्स। क्या होगा answer? Addition of pigments to blood in lungs, ठीक है। Addition of pigment to blood in lungs. Basically जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है ना, जो ब्लड में ऑक्सीजन भर जाती है, जब हमारा खून लंग्स में जाता है उसमें ऑक्सीजन भर जाती है और उसी के साथ उसमें कई सारे पिगमेंट्स भी आ जाते हैं, वर्णक आ जाते हैं, ठीक है। तो जो उसमें वर्णक आते हैं वही उसके चमकीले रंग का, है ना, उसका ब्राइट रेड कलर का कारण बनते हैं। आपको पता है ना वर्णक ही रंग प्रदान करता है, आपको ये पता है कि वर्णक ही रंग प्रदान करता है, यानी कि अगर उसमें पिगमेंट ऐड होगा हमारे ब्लड में और कुछ नया पिगमेंट ऐड होगा तभी उसको क्या करेगा, ब्राइट रेड कलर देगा। तो अगर थोड़ा सा दिमाग ये भी लगाओ कि पिगमेंट से ही, वर्णक से ही हमें क्या मिलता है, रंग मिलता है, तो भी आप ए ऑप्शन आंसर कर देते, ठीक है। यहां पे थोड़ा सा कुछ इंफॉर्मेशन देख लो, ठीक है। ये आपका क्या है, यहां पे ये देखो ऑक्सीजन पुअर, यानी कि जिस रक्त के पास ऑक्सीजन की कमी होती है, ठीक है। CO2 filled blood, यानी उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भरी है, ठीक है। तो वो कहां से फ्लो होता है, फ्लोज इनटू राइट आर्ट्रियम, वो हमारे राइट आर्ट्रियम से फ्लो हुआ करता है। कहां से फ्लो होता है, हमारे राइट आर्ट्रियम वाले भाग से फ्लो हुआ करता है। ये देखिए, ये है आपका राइट आर्ट्रियम वाला भाग, ठीक है।
यहां पे बस एक नजर डाल लो, ये राइट आर्ट्रियम वाला भाग है। और फिर इसके बाद वो कहाँ जाता है, flows from right atrium to right ventricle. कहाँ जाता है, राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल में, और right ventricle pumps blood to pulmonary artery that leads to lung. ठीक है, जो राइट वेंट्रिकल है वो यहाँ पे इसको ब्लड को कहाँ ले जाती है, पल्मोनरी आर्टरी में, और ये पल्मोनरी आर्टरी उस ब्लड को कहाँ पे ले जाती है, आपके लंग्स पे ले जाती है, उसको क्या करने के लिए, उसको ऑक्सीजन देने के लिए। और लंग्स में जा करके जो ब्लड में CO2 होती है वो आप बाहर निकाल देते हो, और जो आप ऑक्सीजन लेते हो सांस के द्वारा वो लंग्स क्या करता है, उस ब्लड में ऑक्सीजन भर देता है, और वो फिर कहाँ आता है, एओर्टा से आपके आता है लेफ्ट आर्ट्रियम में, लेफ्ट आर्ट्रियम से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, और फिर आपके शरीर के अलग-अलग भाग में चला जाता है, शरीर के अलग-अलग भाग में चला जाता है। तो दो आपके वहां पे लूप बना करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो राइट आर्ट्रियम में आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड या कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड आता है, राइट वेंट्रिकल से होते हुए, है ना, फिर आपका ये कहाँ चला जाता है, पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स पे। तो पूरा याद रखिएगा कि कैसे ये काम किया करता है, ठीक है। चलो, क्योंकि वहां से भी सवाल आपके आ जाते हैं, वहां से भी सवाल आपके आ जाते हैं। उम्मीद करता हूं सभी को समझ में आ रहा होगा। आगे देखो, which of the following is an example of gravitational potential energy. निम्नलिखित में से कौन गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है? चलती हुई गाड़ी, मूविंग कार, पैर से गेंद को लात मारना, foot kicking a ball, bullet fired from a gun, बंदूक से चलाई गई गोली, या बांध के, बांध में जो पानी होता है, बांध के पीछे का जो पानी है, water that is behind a dam. कौन सा यहां पे परफेक्ट एग्जांपल है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का? अंकिता गुड मॉर्निंग, आते जाओ यार, फटाफट आंसर करो। क्या होगा आंसर? बिल्कुल डी ऑप्शन आ रहा है सभी का, है ना। चलिए सत्येंद्र भाई, मेरे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, water that is behind a dam, ठीक है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी यानी हम बात कर रहे हैं स्थितिज ऊर्जा की। हम किसकी बात कर रहे हैं? स्थितिज ऊर्जा की बात कर रहे हैं। और स्थितिज ऊर्जा मैंने बताया है कि वो आपका जमीन से आप कितना ऊपर है, आपके पोजीशन के आधार पे, आपकी स्थिति के आधार पर जो आपके शरीर में ऊर्जा वहां पे स्टोर होती है वही कहलाती है पोटेंशियल एनर्जी। तो अगर आप देखो बांध, बांध में ये क्या पीछे क्या भरा हुआ है? पानी, ठीक है। और ये पानी कैसा है? स्टिल पानी है, यानी स्थिर पानी है। तो आपको पता है कि अगर कोई चीज गति में नहीं है, अगर कोई चीज रुकी हुई है, तो उसमें किस प्रकार की ऊर्जा रहती है? उसमें किस प्रकार की ऊर्जा रहती है? पोटेंशियल एनर्जी आपकी होती है। बाकी चलती हुई गाड़ी में काइनेटिक एनर्जी होगी, आपकी जो गेंद अगर आपने किक करी उसमें भी काइनेटिक एनर्जी होगी, जो आपकी गोली निकलती है बंदूक से उसमें भी काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है, क्योंकि उसमें गतिज ऊर्जा आ जाएगी, उसमें गति आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है? अगला सवाल, who coined the word diffraction, विवर्तन शब्द किसने गढ़ा? ठीक है, डिफ्रैक्शन यानी विवर्तन, आप सभी को पता है डिफ्रैक्शन क्या होता है, है ना। ऑप्टिक्स का एक फिनोमेना है, लाइट का अपनी दिशा से मुड़ जाना, लाइट का अपनी दिशा से मुड़ जाना ही डिफ्रैक्शन, विवर्तन कहलाता है।
इसको किसने इस शब्द को गढ़ा था? आइजैक न्यूटन, क्रिस्टियन हाइगेंस या आपके थॉमस यंग ने या फ्रांसेस्को मारिया गैरिमाल्डी, किन्होंने दिया था ये शब्द डिफ्रैक्शन? बताइए फटाफट बताओ मेरे भाई, आंसर क्या होगा? आंसर जो होगा इस सवाल का वो होगा Francesco Maria, Francesco Maria Grimaldi, Francesco Maria Grimaldi, इन्होंने ये डिफ्रैक्शन शब्द आपका दिया था। तो आपको बस थोड़ा सा यहाँ पे यही याद रखना है कि किसने ये शब्द दिया था, फ्रांसेस्को मारिया ग्रिमाल्डी ने, ठीक है। अगला सवाल है, which of the following is the correct order of increasing pH values. निम्नलिखित में से कौन सा पीएच मान बढ़ने का सही क्रम है? संतरा दूध bleach, orange milk bleach, milk orange bleach, दूध संतरा ब्लीच, या आपका ब्लीच मिल्क ऑरेंज ब्लीच दूध संतरा, या ऑरेंज ब्लीच मिल्क संतरा ब्लीच दूध, है ना। कितना कंफ्यूजन हो गया है, अगर ऑप्शन पढ़ो तो कितना कंफ्यूजन क्रिएट हो गया मन में, हो गया कि नहीं? <laughs> चलिए बताइए कौन सा पीएच मान बढ़ने का सही क्रम है, बताइए पीएच मान बढ़ने का सही क्रम कौन सा है, ये आपको बताना है। अरे बोलो, नहीं बोलोगे तुम? थोड़ा सा लाइक और शेयर करो यार वीडियो को, क्या कर रहे हो ये? चलो क्या होगा आंसर? निम्नलिखित में से कौन सा पीएच मान बढ़ने का सही क्रम है? आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे? ए ऑप्शन। जो ब्लीच है उसका सबसे ज्यादा पीएच होगा, उसके बाद दूध का होगा, उसके बाद संतरे का होगा। संतरे में आपको पता है साइट्रिक एसिड होती है, संतरे में आपको पता है साइट्रिक एसिड होती है, तो ये क्या होगा? ये आपका अम्लीय होगा। क्या होगा? ये आपका अम्लीय होगा। जो दूध होता है वो भी अम्लीय होता है, लेकिन उसकी अम्लता बहुत कम होती है। जो पीएच मान होता है वो साढ़े छः होता है। और जो आपका ब्लीच है, ब्लीच तो आपका बेस हो गया, क्षार हो गया, जिसका पीएच मान काफी ज्यादा होता है। ये एक स्ट्रॉन्ग बेस हुआ करता है जिसका पीएच मान होता है ग्यारह के बराबर। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपका आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल चलेंगे, identify the M G two plus ion from the figure, ठीक है। यहां पे आपको कौन सा जो चित्र दर्शाए गए हैं ना अलग अलग, इनमें से M G two plus ion कौन सा है ये बताना है। जहां पे N और P क्या दर्शाता है? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन्स का नंबर दर्शाता है, है ना। Identify the M G two plus ion from the figure where N and P represents the number of neutrons and protons respectively.
ये बताओ, जो आपको दर्शाया गया है ना एन और पी, ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या है, बीच में लिखा है एन बारह पी दस, ठीक है, ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या है। बताओ कौन सा चित्र यहाँ पे M G two plus ion है, फटाफट बताओ, फटाफट बताओ, सभी का आंसर आना चाहिए। देखो यहां पे जो आप देखो एम जी टू प्लस, ठीक है, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का परमाणु संख्या 12 और द्रव्यमान संख्या 24 होती है। परमाणु संख्या 12 और द्रव्यमान संख्या 24 होती है। अगर मैं मैग्नीशियम टू प्लस की बात करूं तो टू प्लस का मतलब क्या होता है कि मैग्नीशियम ने दो इलेक्ट्रॉन अपने दे दिए, यानी दो इलेक्ट्रॉन अपने लॉस हो गए, है ना, लूज कर दिए इसने, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हो गया मैग्नीशियम टू प्लस को। याद रखो यहां पे, यहां पे ये जो दो प्लस दिखा रहा है ये इलेक्ट्रॉन में कमी दिखा रहा है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन में कमी नहीं दिखाता, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन में कमी नहीं दिखाता। जो परमाणु संख्या है ये आपके प्रोटॉन की संख्या बताती है, साथ में इलेक्ट्रॉन की संख्या बताया करती है, है ना, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या बताता है। आपका जो द्रव्यमान संख्या होती है यानी मास नंबर, ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या बताता है। यानी अगर प्रोटॉन आपके 12 हैं और परमाणु द्रव्यमान संख्या 24 के बराबर है, यानी न्यूट्रॉन भी आपके 12 होंगे, न्यूट्रॉन भी 12 होंगे। तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, ये ऑप्शन भी नहीं होगा, बचा ए और डी ऑप्शन। अब देखो यहां पे अगर दो इलेक्ट्रॉन निकल गए मैग्नीशियम के, तो मैग्नीशियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे, 10 इलेक्ट्रॉन्स बचे। मैग्नीशियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे, 10 इलेक्ट्रॉन। पहले कितने थे, 12 इलेक्ट्रॉन, जितनी परमाणु संख्या थी। तो आपका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, आपका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, क्योंकि अगर यहां पे देखो तो अंदर वाले कोश में 2, फिर इसके बाद 8, 8 2 10 और 2 12, ठीक है, तो ए वाले ऑप्शन में 12 इलेक्ट्रॉन है। तो जो आउटर सेल है ना, ये आपकी हो गई के शेल, ये हो गई एल शेल और ये एम शेल। एम शेल में जो दो इलेक्ट्रॉन है वही आपके क्या हो जाएंगे, निकल जाएंगे, वही इलेक्ट्रॉन लॉस कर देगा और केवल के शेल में 2 और एल शेल में 8 इलेक्ट्रॉन बचेंगे, 10 इलेक्ट्रॉन बचेंगे मैग्नीशियम के पास। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर इस सवाल का होगा। अगला सवाल, how many electrons are present in M shell of an element with atomic number 20। परमाणु क्रमांक 20 वाले तत्व के एम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, ये आपको बताना है। 5 8 12 18, ये आपको बताना है मेरे भाइयों कि कितने इलेक्ट्रॉन एम कोश में प्रेजेंट होते हैं एटॉमिक नंबर 20। देखो अगर एटॉमिक नंबर 20 की बात करें, अगर हम एटॉमिक नंबर 20 की बात करें तो ये किसका होता है, कैल्शियम का होता है, ठीक है, ये किसका होता है, कैल्शियम का, ठीक है। और अगर इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात किया जाए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात किया जाए, तो ये होता है 2882। और ये 2882 क्या बताता है, K shell, M shell, L shell, K L M N shell.
यही बताता है कैल्शियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है दो आठ आठ दो के बराबर होता है, यानी कि के सेल में दो इलेक्ट्रॉन, एल सेल में आठ, एम सेल में आठ और एन सेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। यानी आंसर क्या हो जाएगा आपका, एट इलेक्ट्रॉन इसके एम शेल में होता है। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आती है सभी को? क्लियर है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाओ। ठीक है, ये आपके सामने है, आप यहाँ पे चित्र में भी देख सकते हैं, ये आप यहाँ पे चित्र में भी अच्छे से देख सकते हैं, अपने सामने इलेक्ट्रॉन गिन सकते हैं। ठीक है, कि आप अगर देखो तो ये आपके दो इलेक्ट्रॉन हो गए के सेल में। ठीक है, ये आपका हो गया के सेल, फिर आपका ये हो गया एल सेल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर आपका ये हो गया एम सेल, उसमें भी कितने इलेक्ट्रॉन है आठ, और ये हो गया एन सेल, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है एक आपका एक और एक ये दो। ठीक है, तो के एल एम एन दो आठ आठ और दो में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपका चलता है कैल्शियम का। क्लियर है, यहां तक सभी को आता है। अगला सवाल मेरे भाई, what is the botanical name of turmeric? हल्दी का वानस्पतिक नाम क्या है, बोटेनिकल नेम क्या है, है ना, या आप साइंटिफिक नेम भी कह सकते हो। हल्दी, हल्दी आप सभी जानते हो ना, जड़ की तरह होती है जमीन के अंदर। What is the botanical name of turmeric, है ना, करकुमा लोंगा, रोजा या ओसिमम टेनिफ्लोरम या सेक्रूम ऑफिसिनेरम, क्या होता है? ऐसे सवाल थोड़े कठिन ही होते हैं, याद रखना बहुत मुश्किल होता है, नाम भी काफ़ी कठिन होते हैं, लेकिन फिर भी आपको बताना है कि what is the botanical name of turmeric, है ना, हल्दी का वानस्पतिक नाम। तो ये जो नाम होता है ये होता है क्या, करक्यूमा लॉन्गा। क्या होता है, करक्यूमा लॉन्गा आपका होता है। Curcuma longa A option correct answer होगा। यहाँ पे आपके सामने कुछ यहाँ पे वानस्पतिक नाम या आप कह सकते हैं कि जो साइंटिफिक नेम है वो दिए हैं। करक्यूमा लॉन्गा आपका हल्दी का होता है। जो रोजा होता है ये रोज है ना, गुलाब के लिए होता है। ये तो अपने नाम से ही बता रहा है कि ये गुलाब के लिए, रोजा से गुलाब यानी कि रोज, है ना, रोजा से गुलाब यानी रोज। फिर इसके बाद आपका जो है बेसिल, बेसिल एक प्लांट होता है, उसका है ओसिमम टेनिफ्लोरम। और शुगर केन यानी गन्ना का है सैक्रम ऑफिसिनेरम। शुगर केन यानी गन्ना का, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये वाला भी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। सैक्रम ऑफिसिनेरम ये गन्ने का होता है, ठीक है, यानी शुगर केन का। तो थोड़ा सा इसको भी ध्यान दिए रहना, ठीक है। और थोड़ा सा जैसे रिवाइज करते रहोगे ना, जैसे मैं पीडीएफ वगैरह डाल देता हूं, थोड़ा पीडीएफ स्क्रॉल कर लिया करो, रिवाइज कर लिया करो, तो ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगा, है ना। क्योंकि इनको तुम ऐसे रट नहीं सकते हो, ये तुम्हारी आंख के सामने से जितना निकलते रहेंगे तो जब ऑप्शन देखोगे तो याद आ जाएगा, है ना। अगर कोई भले पूछे आपसे कि गन्ने का वानस्पतिक नाम क्या है, आपको नहीं याद रहेगा, लेकिन आप जब आठ दस बार उसको ऐसे आपकी आंख के सामने से वो निकलेगा तो आपको नाम भले नहीं याद रहे, लेकिन जब ऑप्शन देखोगे तो याद आ जाएगा कि हाँ यही था, है ना, और आप सही कर दोगे। तो थोड़ा इस तरह से भी रिवाइज करते रहा करो समय के साथ, तभी चीज़ें ज़्यादा टाइम तक याद रहेंगी, ठीक है। चलो एक बार बढ़िया से लाइक करो, आगे बढ़ते हैं। A galvanometer can be converted into a voltmeter by connecting.
एक गैल्वेनोमीटर को जोड़कर वोल्ट मीटर में बदला जा सकता है कैसे? A galvanometer can be converted to a voltmeter by connecting. एक गैल्वेनोमीटर को <clears throat> वोल्ट मीटर में बदला जा सकता है, उसमें क्या जोड़ने से? रेजिस्टेंस जोड़ने से काम बन जाएगा, लेकिन किस तरह से रेजिस्टेंस जोड़ने से काम बनेगा? A high resistance in in parallel combination, a high resistance in series, a low resistance in series या और लो रेजिस्टेंस इन पैरेलल। ठीक है, गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है, बताओ ये इंपॉर्टेंट सवाल है। तो ये जो बनता है गैल्वेनोमीटर वोल्ट मीटर में मेरे भाई, ये कब बनता है? जब हम समानांतर श्रृंखला में एक उच्च प्रतिरोध को, यानी एक हाई रेजिस्टेंस को, एक हाई रेजिस्टेंस को नहीं, वोल्ट मीटर बनाना है ना, I am sorry, volt meter बनाना है तो सीरीज में जुड़ता है। ठीक है, वोल्ट मीटर बनाना है तो आपका सीरीज में जुड़ता है, अमीटर बनाने में पैरेलल में जुड़ा करता है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे आंसर क्या होगा? आंसर आपका सीरीज कॉम्बिनेशन होगा, है ना। जब यहाँ पे हाई रेजिस्टेंस को सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर आप जोड़ दो, हाई रेजिस्टेंस को जब आप सीरीज कॉम्बिनेशन में जोड़ दो तो वोल्ट मीटर बनता है, याद रखिएगा। ठीक है, जैसे अगर देखो ये था गैल्वेनोमीटर, यहाँ पे अगर आपने रेजिस्टेंस जोड़ दिया तो ये पूरा जो सिस्टम बनेगा, ये जो पूरा सिस्टम बनेगा वो क्या बनेगा आपका? वोल्ट मीटर का बनेगा। ठीक है, तो गैल्वेनोमीटर में जब हाई रेजिस्टेंस जोड़ते हैं श्रृंखला श्रेणी में, यानी कि सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो बनता है आपका क्या? वोल्ट मीटर। ठीक है, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए, और गैल्वेनोमीटर क्या होता है? ये करंट को डिटेक्ट करने का काम करता है, यानी कि केवल किसी भी विद्युत परिपथ में, कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट फ्लो हो रही है कि नहीं हो रही है, केवल इस बात का पता गैल्वेनोमीटर से चलता है। लेकिन उसमें कितनी धारा है, उस धारा की मात्रा यानी मैग्नीट्यूड, यानी कि कितने एम्पियर करंट फ्लो हो रही है, वो अमीटर से पता चलता है। ठीक है, तो याद रखिएगा, galvanometer is an instrument for detecting and measuring electric current. It is use to measure the direct current through an electric circuit. यहाँ पे ये लाइन गलत लिखी है, मेजर नहीं करता, ठीक है, यहाँ पे ये मेजर वाला हटा देना, मेजर नहीं किया करता है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, ये गूगल वाले भी थोड़ा बहुत उल्टा सीधा लाइन लिख देते हैं, मेजर नहीं करता, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे यार एक चीज और याद रखिएगा, अगर हम समानांतर श्रृंखला में एक छोटा प्रतिरोध, a low resistance in parallel, अगर हम जोड़ते हैं गैल्वेनोमीटर के, तो गैल्वेनोमीटर आपका किस में कन्वर्ट हो जाएगा? अमीटर में, ठीक है, याद रखिएगा, है ना। गैल्वेनोमीटर किस में कन्वर्ट हो जाएगा तुम्हारा? अमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये भी याद रखना, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन में हाई रेजिस्टेंस, ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन में आप हाई रेजिस्टेंस जोड़ करके वोल्ट मीटर बनाते हो, ठीक है, और यहाँ पे जब आप लो रेजिस्टेंस को पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ दो गैल्वेनोमीटर से, तो आपका क्या बनता है? अमीटर बना करता है, जो कि करंट नापता है, ठीक है। तो ये दोनों सवाल आपके इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लैब में देखा है, बहुत ही बढ़िया।
Little leaf disease develops due to deficiency of. अगला सवाल, छोटी पत्ती रोग किसकी कमी के कारण विकसित होता है? बताओ, छोटी पत्ती रोग किसकी कमी के कारण विकसित होता है? कॉपर, सोडियम, जिंक या मॉलिबेडनम? कॉपर, सोडियम, जिंक या मॉलिबेडनम? कॉपर, सोडियम, जिंक या molybdenum. Little leaf disease develops due to deficiency of, बताइए। कॉपर, सोडियम, जिंक, मॉलिबेडनम किसके कमी के कारण आपका छोटी पत्ती रोग होता है? देखो क्या होता है ना, कई सारे जो पौधे होते हैं वो पौधे में पत्तियां जो हैं वो बड़ी बड़ी होती हैं। अगर आप देखो तो यहाँ पे ये बड़ी बड़ी पत्तियां हैं ना, यहाँ पे ये देखो ये बड़ी बड़ी पत्तियां हैं। तो बेसिकली ये बड़ी बड़ी पत्तियां क्या हो गई, अब देखो ये छोटी छोटी पत्तियां हो रही हैं ना। यहाँ पे अगर आप देखो तो ये छोटी छोटी आपकी पत्तियां हो रही हैं, यानी कि इसमें कोई रोग लग गया है एक तरह से। तो ये रोग किसकी कमी किसके कारण होता है पौधों में? तो ये लिटिल लीफ डिसीज आपकी जिंक की कमी के कारण होता है, ठीक है। जब पौधों में मेरे भाई जिंक की कमी आती है ना, जिंक की मात्रा कमी आती है, तो आपका ये छोटा पत्ती रोग हुआ करता है, लिटिल लीफ डिसीज। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल बहुत ही important. Consider the following cell organelles of the organism. जीवों के निम्नलिखित कोशिकांगों पर विचार करो, जीवों के निम्नलिखित कोशिकांगों पर विचार करो। माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तीन आपको यहां पे आपको कोशिकांग दिए गए हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट और अंतःप्रद्रव्यी जलिका। आपसे पूछा दिया गया है ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा अर्ध स्वायत्त अंग है। Which of these statement which of these statements given above is are semi autonomous organelle. आपको बताना है अर्ध स्वायत्त अंग कौन कौन से इनमें से होते हैं, ठीक है। ये आपका जो कोशिकांगों के नाम है इनमें से अर्ध स्वायत्त यानी सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली आपके कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। अब ये सवाल आपका इंपॉर्टेंट ऐसे हो जाता है ना कि पहले आपको ये जानना है मेरे भाई कि सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली यानी अर्ध स्वायत्त अंग होते क्या हैं, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनलीज होते क्या हैं। तो ऐसे ऑर्गेनलीज यानी ऐसे कोशिकांग जिनके पास अपना डीएनए होता है, बात को सुनना, ऐसे कोशिकांग जिनके पास अपना डीएनए होता है उन्हें हम सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली कहते हैं, है ना। यानी अगर उनके पास अपना डीएनए है, क्या है, अपना खुद का डीएनए आरएनए मौजूद है, तो वो कहते हैं सेमी ऑटोनॉमस। माइटोकॉन्ड्रिया आप सभी को पता है, माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, वो आपका पावर हाउस ऑफ सेल कहलाता है, और माइटोकॉन्ड्रिया के पास अपना खुद का डीएनए मौजूद होता है, है ना, उसका अपना खुद का डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया के पास आपका होता है, अपना डीएनए, यानी कि ये भी क्या है, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली हो जाएगा।
माइटोकॉन्ड्रिया भी एक प्रकार का सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली हो जाएगा। जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट कहां पाया जाता है? पौधों में पाया जाता है ना, प्लांट्स में। क्लोरोप्लास्ट जिसके अंदर स्टोमेटा होता है, ठीक है, थैलाकॉइड डिस्क होती है जहां पे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। तो क्लोरोप्लास्ट के पास भी अपना खुद का डीएनए हुआ करता है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर कोशिकाएं होती हैं भैया, क्लोरोप्लास्ट किससे बना है? कोशिकाओं से ना, उसका खुद का डीएनए होता है। लेकिन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में नहीं होता, अंतःप्रद्रव्यी जलिका में कोई भी डीएनए नहीं होता। आंसर होगा फर्स्ट एंड सेकंड। आंसर क्या होगा इस सवाल का? फर्स्ट एंड सेकंड आपका करेक्ट होगा, ठीक है। ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनी हुई है, है ना। चलो तो आंसर क्या होगा? माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, आपका अंतःप्रद्रव्यी जलिका वहां पे नहीं रहेगा ऑप्शन में। क्लियर है सभी मेरे भाई को? अगला सवाल बहुत ही शानदार, in which of the following the true nucleus is not found, है ना, निम्नलिखित में से किसमें वास्तविक केंद्रक नहीं पाया जाता? वास्तविक केंद्रक मतलब हम ये कह देते हैं कि इनमें न्यूक्लियस मौजूद ही नहीं है। क्या कहते हैं हम कि इसमें न्यूक्लियस एब्सेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट ही नहीं है, वास्तविक न्यूक्लियस मौजूद ही नहीं है, है ना। तो ऐसा किसको बोल सकते हैं? हरे शैवाल को, कवक या लाइकेन या जीवाणु, ग्रीन एल्गी, फंगस, लाइकेन या बैक्टीरिया, किसको बोल सकते हैं? फटाक से बता दो मेरे भाई, फटाक से बता दो। एक बार वीडियो को बढ़िया से लाइक करेंगे सभी मेरे भाई और फटाक से आंसर करेंगे सवाल का। आंसर होगा यहां पे क्या, किसके पास? बैक्टीरिया भैया, बैक्टीरिया। इतना टाइम नहीं लगना चाहिए सवाल में, इतना कठिन तो सवाल ही नहीं था। बैक्टीरिया में न्यूक्लियस नहीं होता है ना। बैक्टीरिया ये किस प्रकार के जे ऑर्गेनिज्म हो गए? तो ये आपके कहलाते हैं प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। क्या कहलाते हैं? प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, जिनके पास क्या होता है? न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। इसी को हम ये कहते हैं कि या तो न्यूक्लियस एब्सेंट है, एब्सेंट मतलब कि न्यूक्लियस मौजूद ही नहीं है उस कोशिका में, है ना, उस सेल में न्यूक्लियस मौजूद ही नहीं है, या ऐसा भी नहीं है कि न्यूक्लियस नहीं होता, वो वेल डेवलप्ड नहीं होता, यानी वास्तविक न्यूक्लियस नहीं होता, है ना, ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता। यानी बैक्टीरिया करेक्ट आंसर होगा। प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक जितने भी जीव हैं वो आपका करेक्ट आंसर होगा। आपको पता है कि जो भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है जिनके पास भी न्यूक्लियस एब्सेंट है, न्यूक्लियस नहीं मौजूद है, इनको कौन से किंगडम में रखा गया है? तो इनको रखा गया है मोनेरा किंगडम में। कौन से साम्राज्य में? मोनेरा साम्राज्य में रखा गया है। तो जितनी भी बैक्टीरिया, जितनी भी आर्क बैक्टीरिया हैं वो सारी किसमें आती हैं? मोनेरा किंगडम में आती हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, बाकी सबके पास अपना न्यूक्लियस हुआ करता है। क्लियर है यहां तक सभी मेरे भाई को समझ में आता है? मैथ की नहीं मिली, चलिए मैथ की बनवा देता हूं मैं अगर नहीं बनी है तो, है ना।
Which of the following is not a heterocyclic aromatic compound? निम्नलिखित में से कौन एक विषम चक्रीय सुगंधित यौगिक नहीं है? विषम चक्रीय सुगंधित यौगिक एरोमेटिक कंपाउंड तो आपको पता है कि जिनमें आपका क्या हो, जिनमें आपकी रिंग मौजूद हो, जिनमें क्या हो, रिंग मौजूद हो, जैसे बेंजीन हो गया, टोलुइन हो गया, एंथ्रासीन हो गया, वो होते हैं एरोमेटिक कंपाउंड। एक और वर्ड लगा है विषम चक्रीय यानी कि हेट्रोसाइक्लिक। एक आपका यहां पे और वर्ड लगा है हेट्रोसाइक्लिक। हेट्रोसाइक्लिक का मतलब मैं आपको बताता हूं, फिर आप आंसर करना। अगर ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, इन तीन में से, इन तीन में से कोई भी चीज अगर एक कार्बनिक यौगिक यानी एक अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड में मौजूद है तो उसे हम हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड कहते हैं। क्लियर है? हम उसे क्या कहते हैं, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड कहा करते हैं। यानी अगर उसमें कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद है तो वो आपका क्या होगा, वो आपका नॉर्मल ऑर्गेनिक कंपाउंड रहता है, ठीक है, आपका एरोमेटिक कंपाउंड। लेकिन अगर उसी कार्बन और हाइड्रोजन के साथ में ऑक्सीजन या नाइट्रोजन या सल्फर मिल जाए तो वो हो जाता है विषम चक्रीय यौगिक, है ना। तो आपको बताना है क्या होगा, ट्रोपोलोन, फ्यूरान, थायोफीन या पिरिडीन। आंसर क्या होगा, फिफ्टींथ का ये ऑप्शन आंसर होगा ट्रोपोलिन, सॉरी ट्रोपोलोन। ट्रोपोलोन आपका करेक्ट आंसर इस सवाल का हो जाएगा। ट्रोपोलोन अगर देखें तो ये कुछ इस प्रकार का दिखता है, ठीक है, यहां पे देखो, ठीक है, नहीं ये ट्रोपोलोन थोड़ी है, एक सेकेंड एक सेकेंड, आपके सामने ये हो गया फ्यूरान, ये हो गया थायोफीन, ये हो गया पायरोल, ये हो गया पिरिडीन। अगर आप देखो, रुक जाओ मैं बताता हूं, अगर आप देखो यहाँ पे जो पहले अपन बात कर रहे थे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड की, तो वहां पे पिरिडीन में देखो यहाँ पे नाइट्रोजन मौजूद है ना, मैंने बोला ना ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या सल्फर, अगर इनमें से कोई भी चीज मौजूद है तो ये हेट्रोसाइक्लिक होगा। पिरिडीन में भी देखो नाइट्रोजन मौजूद है, फ्यूरान में भी यहाँ पे क्या मौजूद है, ऑक्सीजन मौजूद है, और थायोफीन में भी यहाँ पे क्या मौजूद है, सल्फर आपका मौजूद है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, ये सारे जो हो जाएंगे हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड हो जाएंगे। ट्रोपोलोन नहीं होता, आई थिंक ये फिगर में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, ठीक है, तो अभी इसको इग्नोर कर दीजिए। आंसर आपका होगा ट्रोपोलोन, ठीक है, आंसर आपका यहाँ पे ट्रोपोलोन हो जाएगा, ठीक है। ये फिगर हटा दीजिए इसको, ये आई थिंक इस फिगर में है ही नहीं है, है ना। चलो हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड बस याद रखो, यहाँ पे जितने तुम्हारे सामने एग्जाम्पल है ना, तुम इन एग्जाम्पल को याद कर लो बस, जितना मैंने तुम्हारे सामने एग्जाम्पल लिख लिख दिए हैं उस एग्जाम्पल को बस तुम याद कर लो, ठीक है, बस वही है तुम्हारे काम का, उतना एग्जाम्पल तुम्हारे याद रहना चाहिए, ठीक है, वही इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए, क्योंकि कभी भी अगर इससे रिलेटेड आया पेपर में तो पिरिडीन, पायरोल, फ्यूरान और थायोफीन ये आपके हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड हुआ करते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल, which of the following is anisotropic in nature? निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक, प्रकृति में एनआइसोट्रॉपिक होते हैं? ठीक है, दिव्यांशु बहुत जल्दी आए मेरे भाई, चलो आगे बढ़ जाओ। Which of the following is anisotropic in nature? निम्नलिखित में से कौन प्रकृति में एनआइसोट्रॉपिक होते हैं? Anisotropic, glass, rubber, plastic, quartz. Glass, rubber, plastic, quartz, anisotropic in nature. बताओ, एनआइसोट्रॉपिक इन नेचर का मतलब होता है कि अलग अलग दिशा में अलग अलग भौतिक गुणों को दर्शाना, यानी अलग अलग दिशा में अलग अलग फिजिकल क्वांटिटीज को, फिजिकल प्रॉपर्टीज जो दर्शाते हैं वो कहलाते हैं एनआइसोट्रॉपिक, यानी क्रिस्टलाइन सॉलिड। यहां पे आपको बताना है क्रिस्टलाइन सॉलिड कौन सा है, यहां पे आपको बताना है क्रिस्टलाइन सॉलिड कौन सा यहां पे हो जाएगा, है ना, क्रिस्टलाइन सॉलिड। देखिए मैं आपको बताता हूं अमॉर्फस और ग्लासी सॉलिड के बारे में। पहले अमॉर्फस और ग्लासी सॉलिड ऐसे होते हैं कि जिनमें जो आपके वहां पे अणु मौजूद होते हैं, यानी मॉलिक्यूल्स मौजूद होते हैं, वो प्रॉपरली अरेंज्ड नहीं होते। वो कैसे होते हैं? रैंडमली अरेंज्ड होते हैं। कैसे होते हैं? उनका कोई निश्चित एक आकार नहीं होता, उसमें जो अणु हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, वो रैंडमली अरेंज्ड होते हैं, उन्हें कहते हैं अमार्फस सॉलिड, या हम उन्हें क्या कहते हैं? ग्लासी सॉलिड कहा करते हैं। ठीक है, they have a irregular arrangement of particle, they have a irregular arrangement of particle, hence they don't have a definite external geometry and sharp melting point. ठीक है, their physical properties have same value in all direction. जो उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज है उसका जो वैल्यू है वो हर दिशा में बराबर होता है। हर दिशा में बराबर होता है क्यों? क्योंकि वो रैंडमली अरेंज्ड होते हैं कि किसी भी दिशा में अगर तुम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देख रहे हो उनका, या उनका अगर मेल्टिंग पॉइंट देख रहे हो, तो सारी चीज़ें सेम रहती हैं। लेकिन जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं जिनमें प्रॉपरली अरेंजमेंट होता है, जो आपके क्रिस्टलाइन सॉलिड हुआ करते हैं जिनमें एटम्स आपके प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं, उनकी हर दिशा में, उनकी हर दिशा में जो आपकी भौतिक मात्राएं हैं, जो फिजिकल क्वांटिटीज हैं, वो हर दिशा में अलग-अलग होती हैं। ठीक है, तो यहां पे एनआइसोट्रॉपिक की बात कर रहा, एनआइसोट्रॉपिक की प्रॉपर्टी कौन शो करता है? क्रिस्टलाइन सॉलिड शो करते हैं। कौन शो करता है? क्रिस्टलाइन सॉलिड शो करते हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड यानी कि जिसमें मॉलिक्यूल्स प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं, ठीक है, उनका वेल शेप स्ट्रक्चर होता है, है ना, इधर उधर ऐसा नहीं होता कि कहीं पे भी अरेंज्ड है, अमॉर्फस सॉलिड की तरह नहीं होते। और क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं एनआइसोट्रॉपिक, यानी कि इनका जो भौतिक मात्रा है वो हर दिशा में अलग-अलग होगी। और एमॉर्फस सॉलिड की, एमॉर्फस सॉलिड की भौतिक मात्रा हर दिशा में एक ही जैसे होगी, इन्हें कहेंगे आइसोट्रॉपिक सॉलिड, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे कांच। क्या होगा? ग्लास आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो कांच होता है, जो कांच होता है उसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं वो मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? क्रिस्टलाइन होते हैं, उनमें वो प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं वहां पे मॉलिक्यूल्स, ठीक है। वहां पे जो मॉलिक्यूल्स हैं आपके प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं, ठीक है। <laughs> चलो आगे बढ़ो, ठीक है। अरे ये थोड़ा सा आ, ये जो क्रिस्टलाइन और अमार्फस सॉलिड का कंसेप्ट है इसमें थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। बस आप ये याद रखो, क्रिस्टलाइन सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड मतलब जिसमें सब कुछ अच्छे से रखा हुआ है, उसमें जो भौतिक मात्राएं हैं वो हर दिशा में अलग अलग होंगी, ठीक है, हर दिशा में। अरे तुम प्रिज्म देखे हो, प्रिज्म देखे हो, प्रिज्म अपने सामने देखे हो, प्रिज्म को अगर तुम थोड़ा थोड़ा घुमा दो तो लाइट की दिशा बदलती रहती है ना। अरे प्रिज्म अगर तुम ऐसे देखे होगे तो जैसे अगर थोड़ा सा भी तुम लाइट की दिशा को घुमाते जाओगे तो तुम्हें लाइट जिस दिशा में जाएगी उसके दिशा में भी परिवर्तन मिलेगा, यानी कि हर जगह से। अब ये प्रिज्म क्या है, इसमें जितने भी अणु, जितने मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं सब बहुत अच्छे से अरेंज्ड है, लेकिन इसकी जो भौतिक मात्रा है वो हर दिशा से आने पर अलग अलग दिख रही है, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसीलिए क्रिस्टलाइन सॉलिड को हम क्या कहते हैं, एन आइसोट्रॉपिक, और अमार्फस सॉलिड को आइसोट्रॉपिक सॉलिड कहते हैं। What does not contain carbonyl group, निम्नलिखित में से कार्बोनिल समूह किसमें नहीं होता है, है ना। निम्नलिखित में से कार्बोनिल समूह किसमें नहीं होता। कार्बोनिल समूह का मतलब है कार्बन के साथ एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड में होना, यह कहलाता है कार्बोनिल ग्रुप। कार्बन के साथ एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड में होना, ये आपका कार्बोनिल ग्रुप कहलाता है, ठीक है। और यहां पे आपको बताना है कौन सा नहीं होगा, एल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड, कीटोन या इथेनॉल। तो आंसर जो होगा वो होगा इथेनॉल। आंसर क्या हो जाएगा? इथेनॉल आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि अगर आप इथेनॉल को देखेंगे, अगर आप इथेनॉल को देखेंगे तो C two H five O H ये होता है मॉलिक्यूलर फार्मूला, है ना, किसका, इथेनॉल का। और अगर आप इसको खोलोगे, अगर आप इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला देखोगे तो यहाँ पे कार्बन के साथ OH ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये कार्बोनिल ग्रुप है जिसमें कार्बन के साथ ऑक्सीजन डबल बॉन्ड में है, लेकिन यहाँ पे आपका सिंगल बॉन्ड में ऑक्सीजन है, है ना। तो इथेनॉल क्या है, इसके अंदर कार्बोनिल ग्रुप नहीं होता। इसमें कौन सा ग्रुप होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। अगर कभी पूछे तो याद रखना कौन सा ग्रुप होता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसे कहते हैं। OH ग्रुप जो होता है ना, ये अल्कोहलिक ग्रुप, अल्कोहलिक ग्रुप या आप हाइड्रोक्सिल ग्रुप कह सकते हैं, अल्कोहलिक ग्रुप या हाइड्रोक्सिल ग्रुप कहते हैं। एल्डिहाइड की बात करें तो इसमें C double bond O O H होता है ना, ये C डबल बॉन्ड H होता है ना, C H O, C double bond O H होता है। कार्बोक्सिलिक एसिड में अगर आप देखें तो ये क्या होता है, C डबल बॉन्ड ओ एच होता है, C O O H, COOH, है ना। इसी तरह कीटोन, कीटोन आपका ये तो सामने आपके सामने कीटोन ही बना हुआ है, सामने आपके सामने कीटोन ही बना है, R C double bond O R dash, ठीक है। तो इन सब के पास कार्बोनिल ग्रुप होता है, तो कार्बोनिल ग्रुप मतलब कार्बन के साथ डबल बॉन्ड। अगला सवाल, the longest muscle of human body is, मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी बताओ। मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी, सर्टोरियस, स्टेपिडस, ग्लूटस मैक्सिमस या नन ऑफ the above. फटाफट आंसर करेंगे सभी मेरे भाई। The longest muscle of human body is sartorius, stapedius, gluteus maximus, none of the above. मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी कौन सी है बताओ। सी ऑप्शन नहीं होगा यार, तुम लोग सी ऑप्शन के पीछे क्यों पड़ गए हो? सर्टोरियस मसल होगा करेक्ट आंसर। पचास बार ये सवाल मैं करा चुका हूं पहले भी। ग्लूटस मैक्सिमस लार्जेस्ट मसल होती है। ऐ, तुम्हारे दिमाग से कब निकलेगा कि ग्लूटस मैक्सिमस? हर चीज का आंसर यही थोड़ी होता है। मैं लॉन्गेस्ट पूछ रहा हूं, सर्टोरियस मसल लॉन्गेस्ट मसल होती है ना, सबसे बड़ी मांसपेशी सर्टोरियस होती है, सबसे बड़ी होती है ग्लूटस मैक्सिमस, सबसे लंबी होती है सर्टोरियस। अरे तुम्हें कुछ नहीं आता। देखो यहां पे देखो, ये देखो, ये तुम्हारे सामने फिगर दिख रहा है, ये देखो सबसे छोटी पेशी, smallest, smallest muscle, smallest muscle कहां पे होती है? हमारे कान में होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? स्टेपिडस मसल कहते हैं। किससे जुड़ी होती है? स्टेप्स हड्डी से जुड़ी होती है। ये देखो आपकी स्टेप्स हड्डी मैंने बताया था ना, हथकड़ी के आकार की हड्डी होती है, स्टेप्स हड्डी बताया था ना, हथकड़ी के आकार की हड्डी ये होती है, है ना, हथकड़ी के आकार की ये हड्डी होती है स्टेप्स। और इसी की जो मांसपेशी है, इसी की जो मांसपेशी है उसे कहते हैं स्टेपिडस मसल, और ये सबसे छोटी मसल होती है। फिर अगर ये देखो, ये होती है ग्लूटस मैक्सिमस, लार्जेस्ट मसल, जो हमारे पीछे मौजूद होती है, ठीक है, हमारे बट मसल, इसे हम क्या कहते हैं? बट मसल या बटॉक्स भी कहते हैं, बट मसल या बटॉक्स भी कहा जाता है ग्लूटस मैक्सिमस, ठीक है, जो आपके ये पीछे मसल होती है। इसके अलावा फिर इसके बाद अगर मैं सबसे लंबी की बात करूं तो ये आपकी कहाँ होती है? सर्टोरियस मसल, जो जांघ की होती है। देखो ये वाली है तुम्हारी फीमर हड्डी, ये कौन सी है तुम्हारी फीमर हड्डी, ये देखो यहां से शुरू हुई और ये मसल यहां पे घुटने के नीचे आकर के तुम्हारी जुड़ी है, तो ये हो गई सर्टोरियस यानी सबसे लंबी मसल। ये सबसे लंबी, ये सबसे बड़ी, ये सबसे छोटी। अब तो याद कर लो मेरे भाई, है ना, अब तो समझ जाओ। अगला सवाल, What would be the nature of image when an object is placed between focus and center of curvature of a concave mirror? जब किसी वस्तु को, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, अवतल दर्पण के फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रखा जाता है तो प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है? किस प्रकार का प्रतिबिंब का निर्माण होता है जब किसी वस्तु को फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रखा जाता है? हाईली डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड, मैग्नीफाइड या none of the above. Answer क्या होगा? आंसर जो होगा इस सवाल का, यार एक बार बढ़िया से पहले लाइक करो यार सेशन, तुम लोग बड़े बदतमीज हो, है ना, तुम लोग सेशन शेयर वेयर नहीं करते हो, ना ही लाइक करते हो, बस पढ़ते रहते हो, ऐसा मत करो। आंसर हो जाएगा मैग्नीफाइड, ठीक है। चलो आंसर क्या हो जाएगा? मैग्नीफाइड। याद रखो कि जब भी फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में कोई भी वस्तु रखोगे, कोई भी ऑब्जेक्ट रखोगे, है ना, तो ये जो ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी ना, वो तुम्हारी बनेगी सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाद में, और एनलार्ज्ड इमेज बनेगी। कैसे बनेगी? एनलार्ज्ड इमेज आपकी यहाँ पे निर्माण होगा, एनलार्ज्ड इमेज, बड़ी छवि यहाँ पे बनेगी। क्लियर है? तो आंसर क्या होगा? एनलार्ज इमेज, ठीक है। चलिए अगला सवाल, What is the difference of magnetic field lines inside the magnet? चुंबक के अंदर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है? सभी का आंसर आना चाहिए। East pole to west pole, west pole to east pole, north pole to south pole, south pole to north pole. बताओ बताओ, What is the direction of magnetic field lines inside the magnet? कहां से कहां होती है? अरे कर दो आंसर, नहीं करोगे? अरे कर दो। क्या होगा भैया? नॉर्थ पोल से साउथ पोल या साउथ पोल से नॉर्थ पोल, कहां होगी? तो साउथ पोल से नॉर्थ पोल होगी ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एक ही लोग ने आंसर किया, अंकिता बहुत ही बढ़िया। कहां से होगी? बिल्कुल डी ऑप्शन, साउथ पोल से नॉर्थ पोल होगी, क्योंकि आपको पता है कि जो मैग्नेट होता है, है ना, जो आपका मैग्नेट हुआ करता है, तो मैग्नेट में बाहर की तरफ जो डायरेक्शन होती है मैग्नेटिक फील्ड लाइन की, वो नॉर्थ पोल से निकलती है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपकी नॉर्थ पोल से निकलती हैं और साउथ पोल में एंट्री लेती हैं। नॉर्थ पोल से निकल के मैग्नेटिक फील्ड लाइन साउथ पोल में एंट्री लेती हैं, ठीक है। ये कहाँ होता है? चुंबक के बाहर, मैग्नेट के बाहर, नॉर्थ से निकल के साउथ में, और मैग्नेट के अंदर वही मैग्नेटिक फील्ड लाइन तुम्हारी साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ जाती है। कहाँ जाती हैं? साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं। याद रखिएगा, कहाँ से जाती हैं? साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ, मैग्नेट के अंदर। तो मैंने वही पूछा इनसाइड द मैग्नेट, तो कहाँ? साउथ से नॉर्थ पोल की तरफ, और बाहर मैग्नेट के नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, ठीक है, याद रखिएगा। Which of the following metal is the key component of vitamin B twelve? बहुत आसान सा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी धातु विटामिन बी ट्वेल्व का प्रमुख घटक है? ये सवाल तुम हजार बार कर चुके हो, दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है। आंसर हो जाएगा कोबाल्ट।
है ना, आंसर हो जाएगा कोबाल्ट। विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम है उसी से पता चल जाता है क्या ये कि क्या होगा आंसर, साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन ये होता है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम। यहीं से पता चलता है कि ये कोबाल्ट कंटेनिंग विटामिन है, यानी इसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है। कोबाल्ट कंटेनिंग विटामिन है, कोबाल्ट धातु इसमें पाई जाती है। कोई तोप नहीं मारा तुमने इस सवाल का आंसर करके। Which of the following is the largest virus, ये भी मैंने कराया है। निम्नलिखित में से सब, सबसे बड़ा वायरस कौन सा है? ऐसे सवाल लगातार आ रहे हैं, लार्जेस्ट, लॉन्गेस्ट, स्मॉलेस्ट, इस तरह वाले सवाल लगातार आ रहे हैं, इसीलिए मैं करा रहा हूं कि which of the following is the largest virus, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा वायरस कौन सा है? तो ये होगा आता है mega virus chilensis. Mega virus chilensis जो है ये सबसे बड़ा वायरस आपका होता है, ठीक है, अपने नाम से बता रहा है मेगा वायरस चिलेंसिस, ये सबसे बड़ा वायरस आपका हुआ करता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा A option. What is the middle part of pistil in a flower called, पुष्प में स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? What is the middle part of pistil in a flower called, पुष्प में स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहा जाता है? स्टिग्मा, ओव्यूल, स्टाइल या स्टेमेंस, पुंकेसर क्या कहा जाता है? वतिकाग्र, बीजांड, वर्तिका या पुंकेसर, क्या कहते हैं बताइए बताइए फटाफट। अंकिता बहुत ही बढ़िया, अंकिता ने आंसर किया है स्टाइल और वही करेक्ट आंसर है। वर्तिका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, वर्तिका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सबसे ऊपरी भाग टॉप पार्ट होता है वतिकाग्र, टॉप पार्ट होता है, सबसे ऊपरी भाग होता है वतिकाग्र यानी स्टिग्मा। मिडिल पार्ट होता है आपका वर्तिका, मिडिल पार्ट होता है आपका वर्तिका, और उसके नीचे होता है गर्भाशय यानी ओवरी। सबसे नीचे वाला भाग क्या होता है? गर्भाशय यानी ओवरी हुआ करता है। आप यहाँ पे देखो, ये है आपका क्या, महिला वाला आपका यहाँ पे अंग है फूल में। ये वाला भाग जो सबसे ऊपर है कहलाता है वतिकाग्र। ये जो सुराही की गर्दन की तरह दिख रहा है ये कहलाता है स्टाइल, और नीचे ये आप जो मटकी की तरह देख रहे हो ये आपका कहलाता है ओवरी, ठीक है। और ओवरी में ये छोटे छोटे जो दाने टाइप के दिख रहे हैं लगे हुए हैं, ये कहलाते हैं बीजाणु। क्या कहलाते हैं? ओव्यूल्स या बीजाणु आपके कहलाते हैं। ओव्यूल्स या आपके क्या कहलाते हैं? बीजाणु आपके कहलाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये भाग होता है। और इसी तरह स्टेमन जो आपका मेल वाला पार्ट होता है, मेल वाला पार्ट में इसको फिलामेंट कहते हैं, जो ये डंडी दिख रही है फिलामेंट यानी तंतु कहते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद जो आपको ये भाग पीला पीला दिख रहा है इसको क्या कहते हैं? एंथर यानी पराग कोश। क्या कहते हैं इसको? एंथर यानी कि पराग कोश कहते हैं। और इसके अंदर आपको ये छोटे छोटे दिख रहे हैं मेल गैमीट्स, ये क्या होते हैं? मेल गैमीट। इनको क्या बोलते हैं? इनको बोला जाता है पॉलन ग्रेन्स। क्या कहते हैं इनको? पॉलन ग्रेन्स यानी पराग कण। क्या कहते हैं इनको? पराग कण कहते हैं या पॉलन ग्रेन्स कहते हैं, ठीक है। तो ये तीन भाग आपके पुरुष वाले हो गए और ये तीन चार महिला वाले भाग हो गए, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। चलिए यहीं पे ख़त्म करते हैं आज की क्लास को, ठीक है, यहीं पे ख़त्म करते हैं आज की क्लास को। उम्मीद करता हूँ सभी को मज़ा आया होगा, ठीक है। चलो <clears throat> हाँ बिल्कुल, और लाइक वाइक कर देना। देख लो यहाँ पे ये एसएससी वाले स्टूडेंट के लिए है, आपके लिए मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा सौरभ कोड से, ठीक है। एसएससी के स्टूडेंट या रेलवे वाले स्टूडेंट, अगर नई जो प्राइसिंग लॉन्च किया है Oliveboard, ठीक है, सारे प्लान्स की, तो आप उसको देख सकते हैं। और ये फिट बैच है एसबीआई पीओ और आईबीपीएस आरआरबी पीओ के लिए। यहाँ पे भी सेम कोड सौरभ से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा मैक्सिमम 45% का दोनों बैचेस में, चाहे आप एसबीआई पीओ की प्रिपरेशन करो या आईबीपीएस आरआरबी पीओ की करो, तो आपको फिट बैच में मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। चलो <coughs> तो यहीं पे ख़त्म करते हैं आज की class. Science by Saurabh sir Telegram group है, पीडीएफ्स के लिए आपको इसी ग्रुप में ज्वाइन करना है, सारी क्लासेस की पीडीएफ्स मैं आपको बता दूंगा। और ठीक है, मिलेंगे अगली क्लास में, शाम की पाँच बजे क्लास में मिलते हैं, ठीक है। मैथ वाली क्लास में जरूर जुड़ा करो। और आज अपन वही करेंगे, लेवल टू, थ्री और फाइव के लिए प्रैक्टिस सेट करेंगे मैथ्स के, तो मैथ्स वाली क्लास में जरूर रहा करो। बढ़िया बढ़िया सवाल अपन करते हैं, मैं आपको अच्छे अच्छे कंसेप्ट बताता हूँ शाम के पाँच बजे, तो आप ही का फ़ायदा है, बहुत कुछ सीखोगे, इसीलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैथ वाली क्लास में जरूर आया करो। मिलते हैं शाम के पाँच बजे, और ठीक है, चलिए, take care, bye bye, have a nice day.